कार तेज स्पीड में चल रही होती है, अंदर एक लड़का लड़की बैठे होते हैं, लड़का लड़की का हाथ पकड़ के कहता है, तुम क्या कर रही हो, तुम आग से खेल रही हो। लड़की बस हफ करती है, तभी लड़का बोलता है, बाद में मत बोलना कि मैंने कुछ गलत किया तुम्हारे साथ, तुम ऐसा चाहती हो, याद रखना। लड़की लड़के का चश्मा रिमूव करती है और किस करती है। ये किस कुछ लंबा चलता है। काफ़ी देर बाद लड़की अपनी सैंडल उठाती है और पहनती है। लड़का लड़की को देखता है और पूछता है, क्या तुमने ऐसा कुछ पिया जो तुम्हें नहीं पीना चाहिए था पार्टी में? लड़की बस इतना कहती है, thank you आज के लिए, सीईओ सॉन्ग। सॉन्ग बोलता है कि जो कुछ अभी हुआ उसके बदले में जस्ट थक्यो। ये कह के वो अपनी छाती दिखता है जिस पे कई किसके मार्क होते हैं। लड़की गाड़ी से उतरती है और बोलती है, मैं आपको एक दिन डिनर पे ले जाऊंगी। सॉन्ग लड़की को जाता हुआ देखता है थोड़ी देर, तभी सॉन्ग का दोस्त लियाओ बेई कार के दरवाजे पर नॉक करता है और बोलता है, लाओ सॉन्ग तुमने तो पूरी कार हिला दी, काफी इंटीमेट थे जोरों से। साथ ही बोलता है कि जो लड़की अभी निकली थी कार से वो कुछ जनी पहचानी लग रही थी। जी सुन, ये अभी अभी हमारी कंपनी ने इसे हायर किया है, सुना है इसका एक एक्स बॉयफ्रेंड भी है, उसका नाम क्या था? सॉन्ग बोलता है, मुझे नहीं पता। लियाओ बेई बोलता है, झूठे, तुम्हें सब पता है, बस तुम बताना नहीं चाहते। जी सुन दूसरे दिन सो के उठती है और सोचती है कि कंपनी के सीनियर लोग को लगा कि मैं उनके रास्ते में आ जाऊंगी तो उन्होंने ने मेरे ड्रिंक में कुछ मिलाने की कोशिश की और मुझे कुछ पीला दिया। ऐसा डर्टी गेम कैसे कोई खेल सकता है? मैं लकी थी कि सॉन्ग था वहाँ, लेकिन शायद मैं लकी नहीं भी थी। आफ्टर ऑल जो कुछ हुआ उसमें लड़के का तो कुछ नहीं गया। उसे याद आता है कि कैसे कल रात कई लोग ने उसे कहा कि कमोन एक ड्रिंक सीईओ सॉन्ग के साथ पियो। जी सुअन का एक्स बॉयफ्रेंड जिन ने भी यही कहा कि पियो। सॉन्ग एंड जी सुअन दोनों ड्रिंक को चीयर्स करते हैं और सॉन्ग बोलता है, रिलैक्स, ये बस एक ड्रिंक है, मैं बुरा आदमी नहीं हूँ। फ्लैशबैक खत्म होता है और जी सुअन की माँ का कॉल आता है। उसकी माँ पूछती है कि क्या तुम घर पे हो? जी सुन बोलती है, हाँ मैं घर पर हूँ, लेटी हुई हूँ बिस्तर पर। चलो ये अच्छा है कि तुम घर पर हो, मुझे चिंता हो गई थी कि कहीं तुम ज़्यादा न पी लो पार्टी में, शहद का पानी पीना मत भूलना। जी सुन पूछती है कि डैड की कोई न्यूज़? उसकी माँ बात की टाल देती है, ये कह कि बारिश होने वाली है, कपड़े बाहर सूख रहे हैं, मुझे कपड़े उठाना है और फ़ोन रख देती है। तभी जी सुअन के फ़ोन में मैसेज आता है, मैनेजर जी आपकी ब्रा मेरे कार में रह गई कल। जी सुअन कहती है उसे फेंक दो एंड thank you. जी सुअन सो जाती है, पर उसे बुरे सपने आने लगते हैं। वो देखती है कि कोई उसके फादर को बुला रहा है और बोल रहा है कि जो कर्ज लिया है वो चुकाओ, यदि तुम्हारा डैड घर पर नहीं है तो तुम्हें चुकाना होगा कर्जा सत्तर मिलियन। जी सुअन और उसकी माँ कहते हैं कि उनके पास उतने पैसे नहीं हैं। कर्जदार माँ बेटी को घर से निकल देते हैं। इन सब में जी सुअन की माँ गिर जाती है और उनके सिर में चोट लग जाती है। सपना टूट जाता है। जी सुअन घबरा के उठ जाती है और मैसेज करती है अपनी माँ को कि विंटर्स आ रही है, गर्म कपड़े खरीदे। साथ ही दस हजार रुपये भी ट्रांसफ़र करती है और बोलती है जैसे ही कर्ज चुका लूंगी माँ मैं आपको अपने पास बुला लूंगी। सुबह वो काम पे ऑफिस जाती है। अब लोग बोलते हैं मैनेजर जी हेलो, लेकिन पीठ पीछे बात करते हैं कि मैनेजर जी लगती तो सीरियस स्वभाव की है, लेकिन देखो किसा किया उसने कल रात, सब जगह उसकी फोटो है, ये फेक नहीं हो सकता। लेकिन कौन है वो लड़का, उसका चेहरा नहीं दिख रहा फोटो में, लगता है कोई हाई प्रोफाइल का लड़का होगा तभी उसका फोटो क्लियर नहीं है।
चुप रहो, वो यही आ रही है। जी सुअन उन लड़कियों के पास जाती है और उनका फ़ोन मांगती है। लड़कियां बताती है कि ये फ़ोटो जभी के पास है, यहाँ क्लिक करें और देखें कैसे मैनेजर जी कार में इंटीमेट हुई कि पूरी कार हिल गई। तभी जी सुअन के फ़ोन में कॉल आता है और कोई बोलता है कि Ceo ने आपको बुलाया है प्रोजेक्ट के बारे में बात करने के लिए। जी सुअन कहती है, ठीक है, अभी को कहो कि दोपहर में मीटिंग है। लोग बोलते हैं इतना अब हो गया फिर भी मैनेजर जी काम में लगी है, मेरे साथ ऐसा हुआ होता तो मैं काम नहीं कर पाती। जी सुअन Ceo के ऑफिस में जाती है। Ceo सांग जब जी सुअन को देखता है तो कहता है कि अफवाह ऐसी है कि मैनेजर जी अफेयर स्कैंडल में थी कल रात। जी सुअन बस कहती है कि कहाँ सुना आपने, ये अब फेक है। हालांकि दोनों ही जानते हैं कि फेक नहीं है पर दिखावा करना जरूरी है। तभी Ceo कहता ही लेकिन फोटो भी है। साइड में खड़ा आदमी कहता है अरे वो मैनेजर जी का बॉयफ्रेंड है, हमें उनके मैटर में कुछ नहीं बोलना चाहिए। जी सुअन मुस्कुरा के पूछती है Ceo आपको क्या चाहिए? कुछ नहीं, चलो प्रोजेक्ट के बारे में डिस्कस करें। जी सुअन बताती है कि कंडीशन आपके फेवर में है। तभी Ceo बोलता है मैं ये नहीं डिस्कस करने आया। तभी आईडी में खड़ा इंजन बोलता है क्या आप साइट देखना चाहेंगे? मैं कार का इंतजाम करता हूँ। Ceo आईडी में खड़े आदमी से बोलता है आप इतने बिजी है, क्या आप वाकई में मुझे साइट पे ले जा सकते हो? साइट का आदमी कहता है आप मैनेज जी के साथ जाइए। जी सुअन Ceo को अपने साथ ले जाती है और सोचती है कि ये सॉन्ग क्या प्लान कर रहा है। जी सुअन कार में साइट के बारे में बताती है, साइट अभी भी निर्माणाधीन है। वान कंस्ट्रक्शन लंबी अवधि के लिए वानशेंग के साथ सहयोग में है। सॉन्ग बोलता है क्या हो गया तुम्हारा बोलना? वो बोलती है हाँ। सांग बोलता है क्या तुम डरी हुई हो? बिल्कुल नहीं, मुझे यकीन है कि Ceo सॉन्ग एक जेंटलमैन है। सांग बोलता है चिंता मत करो मैनेजर जी, मैं तुम्हारे साथ एक बार सोने के बाद तुमसे चिपकूंगा नहीं या तुम्हें जिम्मेदारी लेने के लिए मजबूर नहीं करूंगा। क्या आप नाराज हैं मैनेजर जी? नहीं, हम पहुंच गए हैं। Ceo सॉन्ग, ऐसा लगता है कि इस परियोजना के नुकसान फायदे से ज़्यादा हैं। Ceo सॉन्ग, ये कभी भी बहुत लाभदायक परियोजना नहीं थी, फायदा लंबे समय के स्थिर रिटर्न में है। मैनेजर जी बताती है क्या बेकार का वादा है? आप ये कैसे सुनिश्चित कर सकते हैं कि ये काम करेगा? कृपया इन फाइलों को देखिए, डेटा खुद के लिए बोलता है। मैनेजर जी, आप यहाँ क्या कर रहे हैं? वांग चिंग, परियोजना पर्यवेक्षक। कुछ खास नहीं, मैं बस इस Ceo सांग को साइट दिखा रही हूँ, निर्माण स्थल खतरनाक है, कृपया ये सुरक्षा हेलमेट पहन लें। मैनेजर जी, ठीक है, याद दिलाने के लिए धन्यवाद। Ceo सॉन्ग, कृपया इसे पहने और गिरने वाली वस्तुओं से सावधान रहें। मुझे नहीं आता, क्या आप मदद कर सकती हैं मैनेजर जी? और मैनेजर जी और Ceo सॉन्ग, क्या उनका ऐसा रिश्ता है? Ceo सॉन्ग, यहाँ का दृश्य बहुत अच्छा है, ये पहाड़ियों और नदियों से घिरा हुआ है। हम यहाँ एक उच्च श्रेणी का नर्सिंग होम बनाने की तैयारी कर रहे हैं। तभी मैनेजर जी के फ़ोन में मैसेज आता है और वो उसे देखने लगती है। ये मैसेज किसी और का नहीं बल्कि उसके एक्स बॉयफ्रेंड का होता है। वो पूछता है कि क्या तुम ठीक हो? मैंने लोगों को कहा कि कल रात जो लड़का कार में था वो मैं था। तभी Ceo सांग फोन में देखते हुए कहता है तुम्हारा बॉयफ्रेंड काफ़ी उदार है। ये कह के Ceo आगे निकल जाता है, लेकिन ये मैसेज यही नहीं खत्म होता। एक्स बॉयफ्रेंड ने आगे लिखा था हम पहले ही अलग हो गए हैं, अब एक अच्छी लड़की बनो, हमारी शादी तय समय पर होगी। मैं यह नहीं पूछूंगा कि वो आदमी कौन था और तुम बदले में हमारे पिछले झगड़ों को भूल जाओ, हमारे बड़ों को चिंता मत करने दो। मैनेजर जी सोचती है कि Ceo सांग को कैसे मेरे बारे में इतना पता है। मैनेजर जी आज के लिए बहुत हुआ, अब हम कंपनी जाएंगे एंड thank you, ऐसा सांग बोलता है। जब मैनेजर जी अपने ऑफिस आती है वहां उसका बॉस उस पर चिल्ता है, बोलता है कि आपके कल रात की स्कैंडल की वजह से कंपनी का नाम खराब हुआ है, जाके माफ़ी पत्र लिखो। तभी एक फ़ोन कॉल आता है। Ji Xuan उठती है और पूछती है कि कौन है। ये कोई और नहीं बल्कि Ji Xuan का एक्स बॉयफ्रेंड जिन था। वो बोलता है कि तुमने मुझे ब्लैक लिस्ट क्यों किया और वो एक हेल्प मांगा है। Ji Xuan मना करती है पर जिन बोलता है कि हेल्प करोगे तो मैं वेडिंग सांकले कर दूंगा, साथ ही मैं जानता हूं कि कल जो स्कैंडल हुआ उसे मैं कवर अप भी कर सकता हूं, पर बस तुम्हें मेरे काम में मदद करनी होगी। Ji Xuan बोलती है तुम्हारी कोई चाल होगी फिर भी मुझे एड्रेस दे दो। दूसरी तरफ सांग कार में बैठ के बोलता है गेम चालू होने वाला है, हमें जल्दी जाना चाहिए। Ji Xuan and Ceo सांग, क्या आप दोनों एक दूसरे को जानते हो? Ceo वांग पूछता है, साथ ही कहता है आज कोई भी बिना पिए यहाँ से नहीं जाएगा। तभी पीछे से Ji Xuan का एक्स बॉयफ्रेंड आता है और पूछता है, Ji Xuan तुम कब से Ceo सांग को जानती हो, तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? Ji Xuan बोलती है तुम्हें इसे क्या लेना देना, अपने काम से काम रखो। तभी Ceo वांग बोलता है Ji Xuan यहाँ बैठो, मैं Ceo सांग को तुम्हारे भरोसे छोड़ जा रहा हूँ। Ji Xuan कहती है ओके मैं ठीक से ख्याल रखूंगी। तभी कोई कहता है कि Ceo सांग से मिलाना आसान नहीं है, मुझे टोस्ट करना चाहिए कि आप यहाँ आए। Ceo वांग Ji Xuan को पूछता है कि तुम क्यों नहीं ड्रिंक कर रही हो? Ji Xuan इस वक्त कहना खा रही होती है। इससे पहले Ji Xuan कुछ बोलती सांग कहता है ऐसा तो नहीं Ceo वांग की मुझे पीला के आप कॉन्ट्रैक्ट हासिल करना चाहते हैं। वांग बोलता है नहीं नहीं ऐसा नहीं है। Ji Xuan को घुटन सी लगती है, वो बाहर जाती है। तभी Ji Xuan की दोस्त का मैसेज आता है कि Ji Xuan तेरा बॉयफ्रेंड तेरे पे चीट कर रहा है। Ji Xuan कहती है कि ब्रेकअप कर लिया है मैंने, बाद में पूरी स्टोरी सुनाऊंगी। दूसरी तरफ से एक आवाज़ आती है जो Ceo वांग की वाइफ की होती है। वो बोल रही होती है थोड़ा धीरे करो। एक मेल वॉइस भी आती है जो जिन की होती है। Ji Xuan का एक्स बॉयफ्रेंड यानी Ceo वांग की वाइफ और जिन इंटीमेट हो रहे होते हैं। Ji Xuan सोचती है कि उसे यहाँ से जाना चाहिए। तभी सांग आ जाता है और टॉन्ट करता है कि Ji Xuan तुम्हारा टेस्ट अजीब है आदमियों को लेके। आवाज़ें बढ़ जाती है। Ceo वांग की वाइफ मौन कर रही होती है। Ji Xuan सोचती है कि क्या करे और वो सांग को अपने साथ ले जाना चाहती है। तभी सांग Ji Xuan को किस कर लेता है। दूसरी तरफ की आवाज़ें बढ़ रही होती है। बेबी, आह नहीं, रुक जाओ टिल्डा, क्या झूठा है तुम्हारा शरीर मुझे कुछ और ही बता रहा है, ऐसा जिन बोलता है। मुझे कभी नहीं लगा कि तुम इतने विकृत हो। तो मैनेजर जी इन चीज़ों में रुचि रखते हैं, तुम क्या कह रहे हो, मैं क्या करूं, मुझे सुना जाना पसंद नहीं है, सांग बोलता है। लेकिन अगर मैनेजर जी इतने साहसी हैं तो मुझे भी सहयोग करना होगा। Ceo सॉन्ग, आपको अब से कम पीना चाहिए, ज़्यादा पीने से दिमागी कोशिकाएं नुकसान पहुंचती हैं और आसानी से भ्रम शुरू हो जाता है। तभी जिन बंद कमरे में वांग की वाइफ से बोलता है, तुम्हारे प्रेमी ने क्या कहा? क्या उस बूढ़े आदमी ने नहीं बताया कि अगले सीजन में कौन पदोन्नति पाएगा? तुमने अपने बॉस को धोखा दिया और फिर भी एक पदोन्नति चाहते हो। दूसरा व्यक्ति मिस्टर वांग की पत्नी है। वाह, तुम्हारा प्रेमी वास्तव में शीर्ष पर पहुंचने के लिए कुछ भी कर सकता है। सीओ सॉन्ग, अगर आप इतने जिज्ञासु हैं तो क्यों नहीं खुद देख लेते? Ji Xuan, तुम्हें मेरी बात सुननी होगी। नहीं, यह वो नहीं है जो तुम सोच रही हो। जिन समझने की कोशिश करता है। Ji Xuan, मुझे मत छुओ। सीओ वांग की वाइफ, तुम उसे अपनी सफाई क्यों दे रहे हो? तुमने कहा था कि तुम उससे प्यार नहीं करते, शुरुआत से ही जारी रखो, रुक क्यों गए? मिस्टर सॉन्ग, ये सब एक गलतफहमी है। Miss Ji, Mrs Wang, mister Wang बस आपको ढूंढ रहे थे। मैं अब जाती हूँ, माफ़ करना मिस जी, ये रात है और यहाँ टैक्सी पाना मुश्किल है। मिस्टर सॉन्ग ने मुझे कहा कि मैं आपको घर छोड़ दूँ। लिन, Song Zhaoli का सहायक मिस्टर सॉन्ग, मैं पहुँच गया हूँ। क्या आप बस ऐसे ही जाने वाली हैं मिस जी? क्या कोई बात है मिस्टर सॉन्ग? ठीक है, आप ऊपर चले जाएं, आज के लिए धन्यवाद मिस्टर सॉन्ग, मैं अब जाती हूँ। मैंने तस्वीरें देखी, ये क्या हो रहा है? तुमने मुझे क्यों नहीं बताया? लाया ने मुझे बताया। वह कौन था? वह तो हैंडसम था। Song Zhaoli, क्या तुम किसके बारे में बात कर रही हो? Song Zhaoli क्या? उससे दूर रहो। मेरी बात सुनो, तुम किंगचेंग से नहीं हो इसलिए तुम नहीं जानती, लेकिन खबर बुरी है। तुम क्या कहना चाहती हो? कुछ साल पहले एक अपहरण हुआ था। अपहरणकर्ता ने सॉन्ग परिवार के सभी चार उत्तराधिकारियों को ले लिया। सबसे बड़ा अपहरण के बाद पागल हो गया, दूसरे की मौत हो गई, तीसरा बहुत बीमार हो गया, तो Song Zhaoli का क्या? वह चौथा है। वह एकमात्र था जो बिना किसी नुकसान के बाहर आया। वह ठीक था। वास्तव में उसने अपने अंकल को मौत के लिए मजबूर किया और कंपनी पर कब्जा कर लिया। हर कोई कहता है कि उसने खुद ही अपहरण की साजिश रची थी। क्या यीशु है? क्या बात है? ये उनके द्वारा मुझे नशा करने का वीडियो है। भेजने वाला, यहाँ कुछ नहीं है। सुबह, मिस जी, सुप्रभात। यह क्या हो रहा है? क्या मिस जी पुलिस को ऑफिस ले आई हैं? मैंने भी उन्हें देखा, यहाँ कुछ पुलिसकर्मी मौजूद हैं। क्या वह पुलिस के पास गई थी? क्या यह उन तस्वीरों के कारण है? फैंग चेंग, योजना विभाग प्रबंधक, मिस जी, यह क्या है? मिस्टर फैंग द्वारा एक वेटर को मुझे नशा देने के लिए रिश्वत देने के मामले में मैं इस जांच में आपका सहयोग चाहूंगी। मुझे खेद है तुम्हें परेशान करने के लिए, हम बस अपना काम कर रहे हैं। मैंने कुछ भी नहीं किया, तुम मुझे गिरफ्तार नहीं कर सकते।